नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में, और आज हम देखने वाले हैं uttarakhand lt की फोर्थ mock test class. तो इसमें कुछ और important क्वेश्चन देखेंगे according to your pattern of lt, यानी कि जो lt का ऑफिशियल पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चंस हैं वो हम देखने वाले हैं। पार्ट वन का, यानी कि जो फिफ्टी क्वेश्चंस हैं उसका जो पैटर्न है पार्ट वन, जिसमें C D P, teaching aptitude और आपके बेसिकली रीजनिंग एंड जीके रहते हैं। तो इसमें जो भी important क्वेश्चन है आज एक और बार हम इसका mock test करेंगे, और इसमें आपको क्वेश्चंस को पढ़ना है, अटेम्प्ट करना है एंड आंसर करने का ट्राई करना है, ठीक है। और फाइनली जब आप टोटली इसको अटेम्प्ट कर लें तो उसके बाद आप कमेंट करके आंसर ज़रूर बताएं कि कितने आपके आए आउट ऑफ ट्वेंटी। तो ये है। और इसके अलावा जो लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, आने वाले टाइम में और भी वीडियोज़ आते रहेंगे। जब तक आपका एग्ज़ाम चल रहे होते हैं lt के, तब तक इसी तरह से और भी mock test आते रहेंगे और अदर वीडियोस भी आते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो चलिए देखते हैं आज के questions. So the first question is, according to realist curriculum should be, यानी कि जो यथार्थवादी हैं उनके अनुसार पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए। तो according to realist curriculum should be number one practical and useful, number two highly organized and systematic, teacher centered. इनमें से कौन से ऑप्शंस राइट होंगे ये आपको बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट का क्वेश्चन है रियलिज्म से, और इसमें आपको आंसर करना है कि इन चारों में से कौन सा इसका राइट आंसर होगा। ये ऑप्शंस हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो रियलिज्म है या फिर यथार्थवादी है इनके अनुसार पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए। Number one practical and useful होना चाहिए, दूसरा ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए, सिस्टमेटिक होना चाहिए और टीचर सेंटर्ड होना चाहिए। अकॉर्डिंग टू रियलिज्म है ये, ठीक है, teacher centred according to realism. So third option is the right answer. इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा education should proceed from simple to complex and from concrete to abstract. This is the method of teaching in which philosophy of education? Idealism, realism, essentialism या फिर नन ऑफ these, या आदर्शवाद, यथार्थवाद, अनिवार्यता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये जो स्टेटमेंट है कि शिक्षा को सरल से जटिल और ठोस से अमूर्त की ओर पढ़ना चाहिए, यह डैश में शिक्षण की विधि है। कौन से विचारधारा, आदर्शवाद बोलता है ऐसा, यथार्थवाद, या कौन सा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा रियलिज्म, यथार्थवाद ये स्टेटमेंट देता है। फादर ऑफ रियलिज्म कौन थे ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है आज के लिए। तो अगर आपने ये रियलिज्म पढ़ा है तो आपको पता होगा, तो नीचे कमेंट करके बताइए फादर ऑफ रियलिज्म को किन्हें कहा जाता है, ठीक। तो ऑप्शन बी अगर आपने इसमें गैस किया था तो बिल्कुल सही है आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number third, who introduce the concept of kindergarten या फिर dash introduce the concept of kindergarten, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि जो किंडरगार्टन का कॉन्सेप्ट था फर्स्ट टाइम वो किसने दिया था, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आता है, सो इसका आंसर करना है आपको। चार ऑप्शन है, गांधी जी, फ्रॉवेल, प्लेटो या फिर रूसो। गांधी, फ्रॉवेल, प्लेटो और रूसो, इनमें से किसने किंडरगार्टन का कॉन्सेप्ट दिया था? तो ये दिया था ऑप्शन बी फ्रॉवेल ने, यानी कि फ्रॉवेल ने इसको बेसिकली इंट्रोड्यूस किया था या फिर इसका जो कॉन्सेप्ट था वो फ्रॉवेल ने ही दिया था, फ्रेडरिक फ्रॉवेल ने। सो अगर आपने बी ऑप्शन गेस करा था तो आप बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट देखिए question number fourth. Question number fourth है, the meaning of the word education is to reduce the inner hidden latent dormant potential secret within any human being, this is the view of dash. यानी कि शिक्षा शब्द का अर्थ किसी भी मनुष्य के भीतर छिपी हुई सूक्ष्म क्षमताओं को कम करना है, यह किसका दृष्टिकोण है? प्लेटो, रूसो, ऑरबिंदो या फिर फ्रॉबेल। तो ये किसका था? ये था ऑरबिंदो, ठीक है। तो option C is the right answer. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, 2018 में डैश ने विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों के लिए एक समावेशन पैनल स्थापित करने का निर्णय लिया। In 2018 dash has decided to set up an inclusion panel for children with special needs, ठीक है। ये किसने किया था? सीबीएसई ने किया था, एसईपी ने किया था, यूजीसी ने किया था, फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये जो किया था वो किया था central board of secondary education, यानी कि सीबीएसई ने किया था। तो सीबीएसई से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, एनसीईआरटी से क्वेश्चन देखने को आपको मिल सकता है, ठीक है। एनईपी से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा मिलेगा। इसके अलावा इस बार डेफिनेटली, और इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो भी सी ए बी आपका है, सी ए बी, उससे क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो कुल मिला एन सी टी ई से क्वेश्चन आपको मिलेगा। तो कुल मिला के कुछ इंपॉर्टेंट है जो आपके सिलेबस में भी है और अदर एग्जाम्स में भी ये चीज़ें काफ़ी पूछी जाती हैं। तो चूँकि आपके सिलेबस में भी है तो ये सारी चीज़ें आपके पेपर में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। और मैंने कोशिश करा है कि यहाँ पर आ, सभी यूनिट से क्वेश्चन इंक्लूड किए जाए और एक एक करके सारे टॉपिक से क्वेश्चंस बनाए जाए ताकि आपका एक रिवीजन भी होते रहे सभी टॉपिक्स का। सो, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है हमारा ई सी सी स्तर पर राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 ने किस पर जोर दिया? ठीक है, N C F two thousand five important है, बहुत बार इससे क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो N C F two thousand five at E C C E level पर किस पर एम्फेसिस था उनका? तो ये था होलिस्टिक डेवलपमेंट। ठीक है, ये चार ऑप्शन है, इसमें से जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा होलिस्टिक डेवलपमेंट, यानी कि समग्र विकास। किस पर एम्फेसिस था इनका? समग्र विकास पर। ठीक है, N C F two thousand five का जो ई सी सी लेवल पर। ठीक है, इसके बाद देखिए स्वयं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, what is Swayam? Number one, non government organisation, digital program to achieve the teaching, digital program to achieve the principles of education. ठीक है, ये ऊपर नीचे हो गया, इसको देख लेना। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, नेम ऑफ द वेबसाइट, क्या होगा इसका राइट आंसर? यहाँ से देखो, ये चार ऑप्शन है। गैर सरकारी संगठन, शिक्षा के सिद्धांतों को प्राप्त करने के लिए डिजिटल कार्यक्रम, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म या फिर एक वेबसाइट का नाम। क्या होगा इसका राइट आंसर? स्वयं क्या है, सुना होगा आपने इसके बारे में। तो बेसिकली क्या है ये? Digital program to achieve the principle of education, option B is the right answer. शिक्षा के सिद्धांतों को प्राप्त करने के लिए एक डिजिटल कार्यक्रम स्वयं है। ठीक है, और ये किसके द्वारा इनिशिएट हुआ था? तो ये इनिशिएट हुआ था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। और तो बेसिकली इसका जो पर्पस था to take the best teaching learning resources, ठीक है, ताकि बेस्ट टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज मिल सके स्वयं की तरफ से। तो ये था initiative by government of India. So अगर आपने सेकेंड ऑप्शन गेस कराया तो आप बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन परामर्श का एक तत्व नहीं है? Which of the following is not an element of counselling? Guidance and counselling आपके सिलेबस में भी है और इससे क्वेश्चन भी रहता है कई बार। सो इंटरव्यू है, कॉन्फिडेंस है, प्रोफेशनल ग्रोथ है या फिर कम्युनिकेशन, इनमें से कौन सा एलिमेंट नहीं है काउंसलिंग का पूछा है। ठीक है, परामर्श का एक तत्व नहीं है, साक्षात्कार, आत्मविश्वास, व्यावसायिक विकास या फिर संचार। अब इसका आंसर आपको गेस करना है। देखिए इसका जो एलिमेंट नहीं होगा वो होगा व्यावसायिक विकास, ये प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए नहीं होता है। ठीक है, तो ये काउंसलिंग का एक एलिमेंट नहीं होगा। तो अगर सी ऑप्शन आपने चूज़ करा है तो बिल्कुल सही है आप। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में पूछा गया है, out of the following which one of one is the wrong statement in the context of characteristics and nature of guidance. ठीक है, मार्गदर्शन की विशेषताओं और प्रकृति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। ये चार स्टेटमेंट से इसको पढ़िए और उसके बाद इसका आंसर सोचिए। सो फर्स्ट जो ऑप्शन है, a guidance is assisting the individual to adjust himself. B है, guidance is the promotion of the growth of the individual in self guidance. C है, guidance is helping the individual himself through others efforts only. और डी है यहाँ पर, guidance is assisting the individual to find his place. तो क्या है बेसिकली ये चार स्टेटमेंट्स है गाइडेंस के लिए, उसके नेचर या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स के अकॉर्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही है, गाइडेंस क्या होता है। आ, एक सेकेंड, इसमें पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, अब आंसर करो इसका। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, guidance is helping the individual himself through others efforts only. ठीक है, यानी कि मार्गदर्शन केवल दूसरों के मार्गदर्शन केवल दूसरों के प्रयासों के माध्यम से व्यक्ति की स्वयं सहायता करता है। ठीक है, ये एक गलत स्टेटमेंट है। ठीक है, मार्गदर्शन केवल दूसरों के प्रयासों के माध्यम से व्यक्ति की स्वयं सहायता करता है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। किसके लिए? कैरेक्टरिस्टिक्स और नेचर ऑफ गाइडेंस के कॉन्टेक्स्ट में। ठीक है, तो अगर आपने सी ऑप्शन गेस करा था तो आप बिल्कुल सही हैं। सो ये था हमारा, और इसके बाद वाला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा question number ten, in Aurobindo philosophy education is the integral sense includes the dash aspects. Aurobindo के दर्शन में, आपके सिलेबस में भी है अरबिंदो, तो इसमें यह है कि अरबिंदो के दर्शन में समग्र अर्थ में शिक्षा डैश पहलू शामिल है। शिक्षा में डैश पहलू शामिल है, कौन कौन से पहलू? शारीरिक, मानसिक, महत्वपूर्ण और मानसिक, शारीरिक और आध्यात्मिक, और शारीरिक आध्यात्मिक, सॉरी शारीरिक, महत्वपूर्ण, मानसिक और आध्यात्मिक। इसका मतलब है कि physical, vital, mental and spiritual. कौन सा वाला राइट आंसर होगा, फिजिकल या मेंटल? स्पेशली कौन सी चीज़ों पे बात की गई थी अरबिंदो के फिलोसफी ऑफ एजुकेशन में, जो इंटीग्रल सेंस है वो क्या इंक्लूड करता है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इसमें physical, vital, mental and spiritual तीनों की बात कही है। So option D is the right answer. तो अगर आपने ये गेस किया था तो आप बिल्कुल सही हैं। इससे पहले भी मैंने एक चीज़ बताया था कि ये जो फिलोसफी ऑफ एजुकेशन है इसमें जैसे रियलिज़म है, आइडियलिज्म है, तो बेसिकली इसकी, इसका जो बेसिक्स है वो आपको पता होना चाहिए ताकि आप क्वेश्चंस अटैम्प्ट कर पाए। ठीक है, बिल्कुल डेप्थ में अगर आपको नॉलेज है तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर डेप्थ में नॉलेज नहीं है तो एटलीस्ट आपको इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि अगर इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं तो ये इस तरह के क्वेश्चन और जो बहुत ज़्यादा टफ लेवल का एक पेपर भी नहीं आएगा, बट जो बेसिक चीज़ें हैं इन थ्योरी ये फिलोसफीज़ की वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा, according to the attribution theory of motivation which one of the following which of the following is more likely to lead to sustained effort and better performance. प्रेरणा के आरोपण सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा निरंतर प्रयास और बेहतर प्रदर्शन की ओर ले जाने की अधिक संभावना है? ये चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। पहला है असर असफलता के साथ साथ सफलता के लिए आंतरिक आरोपण, internal attribution for failure as well as success. B है external attribution for failure as well as success. C है internal attribution for success and an external cause for failure. D है an external attribution for success and an internal cause for failure. कौन सा राइट आंसर होगा ये आपको बताना है। प्रेरणा के आरोपण सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा निरंतर प्रयास और बेहतर प्रदर्शन की ओर ले जाने की अधिक संभावना दिखाएगा, बताएगा क्या? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, internal attribution for failure as well as success, असफलता के साथ साथ सफलता के लिए आंतरिक आरोपण, ये वाला राइट ऑप्शन इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। So next question is the student who asks question in the class should, क्या करना चाहिए अगर क्वेश्चन कोई कक्षा में छात्र जो है प्रश्न पूछना पूछने वाला छात्र है तो उसके लिए क्या होना चाहिए? Should be motivated to keep asking, participation in class discussion should be encouraged, should be motivated to find the answer independently of himself, student should be asked to meet the teacher outside the classroom. यानी कि कक्षा में पूछते प्रश्न पूछते रहने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए, कक्षा चर्चा में भागीदारी को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, खुद से स्वतंत्र रूप से उत्तर खोजने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए, छात्रों को कक्षा से बाहर शिक्षक से मिलने के लिए कहा जाना चाहिए। इसका राइट आंसर क्या होगा? अगर कोई जो स्टूडेंट है वो क्वेश्चंस पूछते रहता है, ठीक है, तो उसको और भी मोटिवेशन करना चाहिए इसके लिए, should be motivated to keep asking the questions in class. ऐसा नहीं है कि हम उन्हें रोक दें अगर कोई क्वेश्चंस कर रहा है तो, ठीक। तो ये वाला राइट आंसर होगा इसमें। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट इसमें अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे 2024 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया? करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे, जो आपका जीके पोर्शन है तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन यहाँ पर इस मॉक टेस्ट में इंक्लूड हुए हैं। So which which of the following has conferred with the Bharat Ratna in 2024, इसके बारे में आपने सुना होगा। ऑप्शन है डॉक्टर मनमोहन सिंह, महेंद्र सिंह धोनी, अरविंद केजरीवाल या फिर लाल कृष्णा आडवाणी।
तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? लाल कृष्ण आडवाणी, इनको ये दिया गया है, सम्मानित किया गया है और 2024 में भारत रत्न से। और ये कौन थे बेसिकली? ये को फाउंडर थे बीजेपी के, ठीक है, भारतीय जनता पार्टी के। तो Lal Krishna Advani is the right answer. Next है हमारा लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान किस पद से संबंधित थे? लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान इनमें से कौन से पद से रिलेटेड हैं वो आपको बताना है, ठीक है। ये ऑप्शंस दिए गए हैं, chief naval staff, chief of defence staff, attorney general of India या फिर director general of ITBP। तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ से रिलेटेड है, ये आपको पता होगा, तो B option is the right answer. Next है हमारा, किस संगठन ने BIS के उच्चतम खतरे स्तर छः के से सुरक्षा के लिए सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित किया है? Which organisation developed the high lightest bullet proof jacket for protection against the highest threat level six of BIS। ये जो हाईएस्ट थ्रेट लेवल है, ठीक है, सिक्स लेवल, सिक्स्थ लेवल का, उसको टैकल करने के लिए लाइटेस्ट बुलेट प्रूफ जैकेट किसने बनाया है? इसरो ने, DRDO ने, CSIR ने, फिर HAL ने। तो देखो जनरली जो भी ये डिफेंस से रिलेटेड चीज़ें बनाई जाती है वो DRDO बनाता है, ठीक है। तो DRDO is the right answer. और DRDO की बात करें तो उसका फुल फॉर्म होगा defence research and development organisation, और 1958 में ये इस्टेब्लिश हुआ था, correct. So B option is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, जनवरी 2022 में किस देश ने G7 प्रेसिडेंसी संभाली? ठीक है, ये आपको बताना है कि in January 2022 which country took over the G7 presidency. So options are Netherland, Germany, Austria या फिर फ्रांस। ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है जर्मनी, ठीक है, जर्मनी ने संभाला है। सो ये जो प्रेसिडेंट प्रेसिडेंसी है उसको संभाला है। So B option is the right answer, correct. Next आगे बढ़ते हैं, अब इसको देखते हैं कुछ रीजनिंग के क्वेश्चंस। इसमें दिया गया है कि three of the following four words are alike in a certain way and one is different, choose the odd one out. तो वही सेम इसमें यह है कि जो ऑड शब्द है वो उसको अलग करना है, ठीक है। जैसे पहला विक्ट्री है, सेटबैक है, विजय है, ठीक है, और सक्सेस है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका राइट आंसर आपको बताना है।
ठीक है, यहाँ पे इसको चेंज कर लेना, ये ट्रायम्फ है, ट्रायम्फ है, ठीक है। तो victory, setback, triumph and success, ठीक है, ट्रायम्फ और सक्सेस। अब बताओ कि इसमें से कौन से रिलेटेबल लग रहे हैं। वैसे हिंदी में देख के आपको थोड़ा सा समझ में भी आ रहा होगा, ठीक है, इससे समझ में आ रहा होगा कि कौन सा ऑड वन है। तो देखिए triumph, victory and success, victory, triumph and success, ये क्या है, तीनों सिनोनियम्स है। लेकिन सेटबैक यहाँ पे ऑप्शन में भी देख सकते हैं, ये तीनों सक्सेस से रिलेटेड है। देखिए विजय, विजय सफलता, लेकिन ये जो सेटबैक है या सफलता यानी कि सबसे ऑड है, ये तीनों वर्ड सफलता को बता रहे हैं, लेकिन जो सेटबैक है वो असफलता को बता रहा है। इसका मतलब है कि ये ऑड है इन चारों में से। सो राइट आंसर क्या होगा इसका, option number B, correct. Now next question देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा choose the correct option, choose the correct option to indicate the arrangement of the following words in a logical and meaningful order. ठीक है, लॉजिकल और मीनिंगफुल ऑर्डर में इसको हमें अरेंज करके बताना है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर दिया हुआ है state, street, house number, city and country. तो बेसिकली हमें इसको अरेंज करना है लॉजिकल ऑर्डर में। इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, लॉजिकल ऑर्डर मतलब कि हमें एक तरह से जैसे एड्रेस लिखते हैं ना, एड्रेस में सबसे पहले जो हाउस है उसके बारे में मतलब, मतलब हाउस नंबर क्या है, ठीक है, फिर उसके बाद सिटी कौन सी है, मतलब इस तरह से आता है ना, पहले हाउस फिर विलेज फिर इस तरह से आता है ना ऊपर, फिर लास्ट में कंट्री आता है। सो इसका सीक्वेंस क्या होगा ये आपको बताना है। अब इसमें ये पांच दिए गए हैं, इसमें फाइंड आउट करो कि पहले कौन सा आएगा, दूसरा कौन सा आएगा, फिर उसके बाद कौन सा आएगा। सो आप लोगों ने गेस कर लिया होगा इसका राइट आंसर। ये चार ऑप्शन भी दिखा देता हूँ मैं, इन चारों में से कौन सा होगा वो आपको बताना है। सो, आप लोगों ने गेस करा होगा, और अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चूज़ करा है तो बिल्कुल सही है आप। देखिए सबसे पहले क्या एड्रेस जब हम मेंशन करते हैं, सबसे पहले हाउस या हाउस नंबर के बारे में बताते हैं, ठीक है। उसके बाद कौन सी जगह पे है, स्ट्रीट या कौन सा लोकल प्लेस है, स्ट्रीट कौन सा है, ठीक है, वो हम मेंशन करते हैं, यानी कि ऑप्शन सेकंड, पहले थर्ड फिर ऑप्शन सेकंड एंड फिर फोर्थ है ऑप्शन, यानी कि उसके बाद सिटी को मेंशन करते हैं कौन से शहर में है, ठीक। आ, तो ये फोर्थ हो गया। फिर उसके बाद हम स्टेट में आते हैं, उसके बाद हमारा कंट्री आता है, ठीक है। तो ये सीक्वेंस होगा, लॉजिकल एंड मीनिंगफुल ऑर्डर इसका यही होगा। तो ऑप्शन ए आप सबने गेस कर लिया होगा, so A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि ए बराबर चार, सी बराबर छः, तो आप पावर को कैसे कोड करेंगे? ठीक है, if A is equal to four and C is equal to six, how will you code power. तो यहाँ पर एक पावर के लिए कुछ नंबर्स में कोड दिए गए हैं। अब इसमें दो हिंट दिए गए कि ए चार के बराबर है, सी छः के बराबर है। तो कैसे हम पावर को कोड करेंगे? इस तरह के क्वेश्चंस में जनरली जो अल्फ़ाबेट्स का प्लेस होता है, नंबर ऑफ, जैसे ए नंबर वन पे आता है, बी सेकंड नंबर पे आता है, सी थर्ड नंबर पे आता है, ठीक है। तो ये जो प्लेसेस वैल्यू है इसकी कि कौन से पोजीशन पे कौन सा नंबर है, जैसे जेड ट्वेंटी सिक्स नंबर पे है, तो उसी तरह से ये आपको अगर पता है तो इसमें आप कॉन्सेप्ट्स अप्लाई कर सकते हैं। जैसे इस वाले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो, तो ए आता है वन नंबर पे, पहले नंबर पे, ठीक है, और वन में थ्री ऐड करें तो फोर मिल रहा है, और जो कि ए के बराबर दिया गया है, ठीक है। तो मतलब वन में जब थ्री ऐड कर रहे हैं तो हमें फोर मिल रहा है। सी की अगर बात करें तो सी कौन से नंबर पर आता है, थर्ड नंबर पे, और थर्ड में अगर थ्री ऐड कर रहे हैं तो सिक्स आ रहा है। इसका मतलब इन दोनों में ही थ्री थ्री ऐड करके ये रिलेशन बनाया गया है, ठीक है। तो पावर को भी इसी तरह से हम करेंगे, और पावर के लिए पावर का जो प्लेस वैल्यू है उसमें पी पी का जो प्लेस वैल्यू है उसमें थ्री ऐड करेंगे, उसके बाद जो आएगा वो देखेंगे, ठीक है। ओ का जो प्लेस वैल्यू है उसके बाद जो आएगा वो देखेंगे, और डब्लू का जो प्लेस वैल्यू है उसमें थ्री ऐड करेंगे, फिर उसके बाद जो भी आएगा वो हम इस नंबर से मैच करके देखेंगे इन चारों में से कौन सा मैच हो रहा है। तो ये आपका काम है कि इसको आप मैच करके चेक करेंगे और कमेंट करके बताएंगे कि कौन सा मैच हो रहा है, ठीक है। ये हिंट मैंने दे दिया है। इसका अगर मैं आंसर बताऊं तो ए आना चाहिए, और आप चेक करेंगे इसको खुद से करके कि ऑप्शन ए ही आ रहा है या नहीं, करेक्ट। सो ए आना चाहिए आपका ऑप्शन, अगर ए आ रहा है तो आप सही होंगे। तो इसको आप एक रफ में कर सकते हैं, कैसे, जो कॉन्सेप्ट होता है उसको याद रखना। हर एक अल्फ़ाबेट का जो पोजीशन नंबर है उसमें थ्री ऐड कर देना है, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल के लिए मैं बता देता हूँ, ई, ठीक है, ई कौन से पोजीशन पर आता है, फिफ्थ पोजीशन पे आता है। तो फिफ्थ में अगर थ्री ऐड करते हैं तो क्या मिल रहा है, एट मिल रहा है। तो देखो इसमें से एक चीज़ तो हमें क्लियरली दिख रही है कि एट तीनों में ही है, यहाँ पर देखें ये वाला, ठीक। तो इस तरह से आपको आगे के जो ये बाकी के नंबर है डब्लू, ओ, पी और आर, इन सबको देखना है और उसके बाद चेक करना है कि कौन सा आएगा, ठीक। तो इसको करना, कमेंट करके बताना, अगर प्रॉब्लम होगी तो मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड कर लूँगा। नेक्स्ट है हमारा ऑफ, निम्नलिखित चार संख्याओं में से तीन एक निश्चित तरीके से समान है और एक भिन्न है, विषम चुने। ये भी ऑड वन आउट का क्वेश्चन है। On the following four numbers three are alike in a certain way and one is different, choose odd. तो अगेन इसमें तीन ऐसे नंबर होंगे जो किसी न किसी तरह से रिलेटेबल होंगे एंड एक ऐसा नंबर होगा जो रिलेटेबल नहीं होगा, ठीक है। तो आपको फाइंड आउट करना है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो पहला नंबर है, ठीक है, इसको अगर हम ध्यान से देखें तो इसका जो पहले दो डिजिट हैं जब उसका डिफरेंस ले रहे हैं तो तीसरा डिजिट आ रहा है। देखो नौ में से पाँच का डिफरेंस आ रहा है तो चार आ रहा है। सिमिलरली दूसरे वाले नंबर को देखो, सिक्स नाइन थ्री, नाइन में से छः का डिफरेंस जा ले रहे हैं, मतलब डिफरेंस ले रहे हैं छः और नौ का, तो क्या मिल रहा है, तीन मिल रहा है, ठीक है। फोर और सिक्स का डिफरेंस ले रहे हैं तो टू मिल रहा है। लेकिन ये जो डी ऑप्शन है, सेवन और फाइव का डिफरेंस ले रहे हैं तो क्या थ्री मिल रहा है, सेवन में से फाइव गया तो क्या मिल रहा है, टू मिल रहा है। इट मीन्स कि ये सबसे ऑड है, ये रिलेशन मैच नहीं कर रहा है इसके इन तीनों के साथ ऊपर से। सो, इसका मतलब कि D option is the right answer for this particular question. So ये वाला ऑप्शन इसका राइट होगा। सो, दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर कर देना वीडियो को। आने वाले टाइम में आपको और भी ऐसे वीडियोस मिलते रहेंगे और ख़ास तौर से ये जो मॉक टेस्ट है मेरे हिसाब से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको मैं टाइम टू टाइम प्रोवाइड करवाते रहूँगा, ठीक है, जब तक एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं होता है। तो एक इससे आपको आइडिया मिलते रहेगा अपने लेवल का और आप सजेशन ज़रूर देना कि इसमें क्या कमी है और क्या अच्छा लगा आपको, ठीक है, और क्या चीज़ें और आपको चाहिए एक्स्ट्रा वो आप बता सकते हैं। बाकी मेरे हिसाब से ये जो पैटर्न है अकॉर्डिंग टू यूके ट्रिपल एस सी सही है और आप सजेशन दे सकते हैं लेकिन अपने, ठीक है। और कोई भी डाउट है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। और टेलीग्राम से आप जुड़ सकते हैं। अभी मैंने कोई पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड नहीं करवाई है, लेकिन जब ये एक सही तरीके से क्रिएट हो जाएंगी पीडीएफ तो उसके बाद मैं धीरे धीरे इसको प्रोवाइड करवा दूंगा। एग्ज़ाम से, एग्ज़ाम का भी टाइम है, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, धन्यवाद।